समय प्रबंधन की स्थिति में दो वक्त बहुत महत्वपूर्ण है। एक तो सुबह व्यक्ति जब उठता है और दूसरा व्यक्ति जब पूरे दिन की थकान के साथ में सोने की ओर जाता है। पूरे दिन जब सजग हैं तो वहाँ पर व्यक्ति प्रिसाइजली टाइम को मैनेज भी करता है, कौन से काम किस किस तरह से आगे बढ़ाना है, ये सारी पोजीशंस के साथ में रहता है। ऑफिस कल्चर में कितना टाइम देना है, तो वहीं पर लंच ब्रेक है, वहाँ पर भी समय को यूटिलाइज करते हुए चलना है। शाम को घर आना है तो कोई इनको एक कंस्ट्रक्टिव वर्क करना है। ये सारी ही स्थितियाँ चलती है। लेकिन व्यक्ति जैसे ही निद्रा की ओर जाता है यानी सोने की ओर जाता है तो उसको वहाँ कितना समय लग रहा है नींद की तरफ जाने में, ये एक समय बहुत महत्वपूर्ण। तो वहीं पर आप देखिए, जब व्यक्ति सुबह उठा है तो उठने के बाद में जब वो बिस्तर छोड़ देता है और अपने कामकाज की ओर जाता है, वो भी समय अति महत्वपूर्ण है। आधे से पौन घंटे तक सुबह सुबह आलस्य में रहे और आधे से पौन घंटे तक रात को सोने से पहले विचारों के साथ में रहे। उस व्यक्ति को रुपए पैसे चुकाने हैं, ये रात के विचार रहे, हमको कामकाज के अंदर उस व्यक्ति को जवाब देना है, वो बारंबार परेशानियां खड़ी कर रहा है, ये विचार चल रहे हैं, संतान पक्ष की ओर से कुछ चिंताएं साथ में है। ये सारी ही स्थितियां लगातार मनोभावों के साथ में चलती है और अंत तो गत्वा कब नींद आ जाती है मालूम नहीं चलता, किंतु उसमें अमूमन लोग कहते हैं कि आधे से पौन घंटे का समय लग जाता है। तो वही सुबह की स्थितियां भी रहती है। सजग हो चुके हैं, मालूम है कि साढ़े पाँच बज चुके हैं, किंतु सवा छः साढ़े छः बजे तक रूटीन उसी तरह से चल रहा है कि अभी उठेंगे, पाँच मिनट बाद उठेंगे, अलार्म है तो उसको स्नूज की ओर किया जा रहा है, वो ही प्रक्रियाएं चल रही है। ये जो तकरीबन तकरीबन एक से सवा घंटे का समय है जो कि एक कंस्ट्रक्टिव अप्रोच की ओर आ सकता है, अति महत्वपूर्ण है। सोने की ओर गए और पाँच से सात मिनट के भीतर भीतर नींद आ गई तो हमने वहां पर अपनी ऊर्जा को बहुत अच्छे से बचाने का काम किया है। ठीक उसी तरह से सुबह उठते ही हम कितना जल्दी अपने कामकाज की ओर चले जाते हैं, ये भी अति महत्वपूर्ण है। विचारों के साथ में चलता हुआ व्यक्ति अनेकों अनेक स्तर के ऊपर सोचता है। वहां यदि एक अखंड नाम की उपासना के साथ में वो जुड़ने का प्रयास करे तो जो उसकी सुप्त चेतना है वो बहुत जल्दी ही एक सक्रियता की तरफ आती है और निद्रा की तरफ वो जाने की शुरुआत कर देता है। अब अखंड नाम की उपासना प्रत्येक व्यक्ति अपने स्तर के ऊपर अपना सकता है, जिससे कि विचार चित्त की ओर केंद्रित होने लगते हैं और धीरे-धीरे गायब होने लगते हैं। पूरे दिन का जो रूटीन है वो जब दूर हट जाए और व्यक्ति स्तरगामी हो, वो समय वहां से उसको बहुत जल्दी निद्रा की ओर लेकर चला जाता है। और सुबह जैसे ही उठे तो जो कमरे का माहौल होगा वहां एक आलस्य की स्थिति होगी। अब जैसे ही प्रकृति के नज़दीक पहुंच जाते हैं या फिर जैसे ही ईश स्थान के आसपास चले जाते हैं पाँच मिनट के लिए, ऊर्जा केंद्रित होती है और जो समय लगातार आधे से पौन घंटे तक खराब हो सकता था उसको व्यक्ति बचाने की ओर जाता है। ये भी एक समय प्रबंधन का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसको समझते हुए व्यक्ति जब चलता है तो कहीं ना कहीं अपने रूटीन में और ज़्यादा कंस्ट्रक्टिव अप्रोच लेकर आ पाता है।
हम यहाँ 6 अप्रैल 2021 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। मंगलवार रहेगा, चैत्र मास कृष्ण पक्ष चल रहा है, तो वहीं पर सूर्यदेव मीन राशि स्थान में ही गमन कर रहे हैं। श्रवण नक्षत्र की सूर्योदय कालिक स्तर के ऊपर परिधियां रहने वाली है और हम शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। चंद्रमा की जो गति है आज मेष राशि के लिए मकर राशि स्थान में, यानी कि जो दशम भाव है वहां के साथ में चलती हुई रहेगी, तो फलाफल के दृष्टिकोण से ये अति महत्वपूर्ण स्तर रहेगा। कामकाजी जीवन में मेष राशि के जातकों के लिए यहाँ पर समय प्रबंधन पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकताएं रहेंगी। इच्छा शक्ति का अभाव आपके भीतर दूर दूर तक भी नहीं है, तो वहीं पर यह याद रखा जाए कि हम किसी भी टास्क को अभी टालते चले जा रहे थे और सरकमस्टांसेस के ड्रिवन होकर एक महत्वपूर्ण कार्य है वो प्रायोरिटी में नहीं आ पा रहा है, वहां सोचने की आवश्यकता है। उसको सबसे पहले आप हाथ में लीजिए। हनुमंत उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि यहाँ आप अपने कार्य क्षेत्र के अंदर छोटी-छोटी बातों में लोगों से उलझने से पूरे तरीके से बचें, खर्चों के ऊपर नियंत्रण रखने का प्रयास करें और वहीं जो वाणी संबंधित कामकाज है वहाँ पर धैर्य स्थापित करके रखना भी आपके लिए आवश्यक रहेगा। स्वास्थ्य के अंदर छोटी-छोटी जो बाधाएं सता रही थी उससे आप दूर होते चले जाएंगे, तो वहीं आजीविका में जो एक स्थिरता रहनी चाहिए वो बनी हुई है। व्यापारिक जीवन के अंदर नए लोगों से जो संबंध विकसित होंगे आपको वहां से अर्थ लाभ भी प्रमुख तौर पर मिल सकता है। वहीं वृषभ राशि, भाग्य का सहयोग बेहतर तरीके से आपको यहां पर मिल रहा है, तो वहीं पराक्रम में वृद्धि रहेगी। नौकरी पेशा जीवन के साथ में जुड़ी हुई यात्राओं में सजगता बरतने का कार्य करें। यहाँ शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में नए निवेश की ओर जाना बेहतर रहेगा। मेटल संबंधी कार्य क्षेत्र में जुड़े हुए हैं तो बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। वहीं रियल एस्टेट हो गया, कंस्ट्रक्शन संबंधी गतिविधियां हो गई या फिर कमीशनिंग संबंधी कोई भी कामकाज, यहाँ शुक्र प्रधान राशि के जातकों के लिए सार्थकता बनी हुई है। प्रोएक्टिव रहकर चलने का प्रयास करें और साथ में ही जो खर्चे आपको लंबे समय से सता रहे थे वहां पर अब एक रिलीफ की पॉसिबिलिटी बन सकती है। पारिवारिक जनों के साथ में जुड़ाव को और अच्छे से महसूस करते हुए आप चलिएगा तो वहीं भाइयों और मित्रों के साथ संबंध पुनः तरोताजा होंगे। इसी के साथ जो आध्यात्मिक चिंतन है हनुमंत उपासना के साथ में निरंतर गतिशील हो सकता है, जिसको भी भीतर आप चेतना के स्वरूप में जागृत करते चले जाइए। और इसी के साथ जो रिसर्च संबंधी कामकाज है वहां पर धैर्य अपनाकर चलने की आवश्यकता रहेगी। फूड प्रोसेसिंग, एग्रीकल्चर या लॉजिस्टिक संबंधी कामकाज में नई शुरुआत की ओर बढ़ना हितगामी रहेगा।
वहीं मिथुन राशि, आज भी नए कामकाज की शुरुआत से आपको दूर रहना चाहिए। तो वहीं पर जो कॉन्फिडेंस की अप्रोच होती है थोड़ी सी कमी वहां पर रहेगी। निर्णायक मौकों के ऊपर आत्मविश्वास धोखा दे देता है और कई बार पश्चाताप छोड़कर जाता है। वहां से आपको थोड़े से गहरे चिंतन की ओर रहना होगा। विदेश संबंधी कार्यक्षेत्र के अंदर संभावनाएं आपको बेहतर आधार यहां पर देती चली जाएगी। तो वहीं फ्लेक्सिबिलिटी की अप्रोच को अपनाकर चलने का प्रयास करें। इसी के साथ में जो पहले से कोई भी रोग आपको लंबे समय से परेशान कर रहा था, जिसका कोई भी सॉल्यूशन सामने नहीं था, यहाँ एक तरह से ट्रीटमेंट को चेंज करने की रिक्वायरमेंट है। और स्वयं को किस तरह से हम एक ऑब्जर्वेशन की ओर लेकर जा रहे हैं कि क्या खान पान से हमारे शरीर के ऊपर क्या इफेक्ट आता है, हम कौन सी मेडिसिन की वजह से कहीं ना कहीं रिएक्टिव अप्रोच अपनी शारीरिक स्थितियों में महसूस करते हैं, ये सब कुछ आप अध्ययन करते हुए चलते हैं तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य के अंदर मजबूती लेकर आने के सिरे सामने रहने वाले होंगे। रचनात्मक क्षेत्र के साथ में जो आपका हस्तक्षेप है वो एक अलग तरीके से बढ़ता चला जाएगा। और वहीं ये याद रखा जाए कि आप यहाँ पर किसी भी व्यक्ति की मदद करने जा रहे हैं तो जो एक अपनी लिमिट होती है उसको तय करके चलने की आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। इस बात को निर्णायक तौर के ऊपर अपनाकर चलने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा। वहीं कर्क राशि, व्यापारिक जीवन में यह समय श्रेष्ठता के अनुभव आपको देने वाला होगा। भाग दौड़ बनी रहेगी, किंतु मान और सम्मान की स्थितियां जो परोक्ष तौर के ऊपर मिलती है वो आपके साथ में रहने वाली होंगी। भाग्य का सहयोग नौकरी पेशा जीवन में बहुत अच्छे से आपको यहाँ पर प्राप्त रहने वाला है। गृहस्थ जीवन के साथ में जो एक सुधार की उम्मीद रिश्ते के रूप में थी वो यहाँ आपके सम्मुख रहने वाली होगी। तो वहीं संतान की शिक्षा को लेकर या उनके शादीशुदा जीवन को लेकर जो चिंताएं थी वहां पर भी एक अल्प विराम लग सकता है, यानी कि सॉल्यूशन का जो एक अस्थायी स्तर होता है वो यहाँ आपके सामने रहेगा। कहीं ना कहीं आपको हस्तक्षेप के साथ में स्थितियों को सुलझाने की ओर जाना जरूर चाहिए। अपने पराक्रम में वृद्धि होती हुई आप पाएंगे। जब कामकाज के अंदर जो पूर्ववत स्थितियां रही है प्रेजेंट में सामने आती है और आपका नाम ख्याति प्राप्त करता है, वो स्थितियां बहुत अलग है। अनुशासन के साथ में चलने का प्रयास करना, तो वहीं पर अपने कामकाजी जीवन में आप जितना अधिक समय देते हैं व्यवस्थित तौर पर उसी सफलता के सिरों को आप जीवन में अपनाते चले जाएंगे। यहाँ चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि सफेद वस्तुओं के दान की ओर भी आप बढ़ने वाले जरूर रहें। मन के भीतर जो चेतना है वो संतुष्टि की ओर जाती चली जाती है। यात्रा संबंधी कामकाज में निर्बाध गति से आप आगे बढ़ सकते हैं। शेयर मार्केट संबंधी कार्यक्षेत्र बेनिफिशियल रहेंगे। तो वहीं पर जो महिलाएं गृहस्थ जीवन के साथ में जुड़ी हुई हैं, उनको भी आज अपनी निष्ठा के अनुरूप जो प्रशंसा मिलनी चाहिए वो यहाँ पर बहुत अच्छे से प्राप्त होती चली जाएगी। कोई भी जमीन आदि आपने बहुत पहले से खरीद रखी है किंतु वहां थोड़ी सी इग्नोरेंस है, जा नहीं पा रहे हैं, उस स्थिति को चेक करना आपके लिए आवश्यक रहेगा। वहां से कोई भी लापरवाही आप बरतने वाले नहीं रहें। तो वहीं स्वास्थ्य में जो मौसमी बुखार आदि स्थितियां होती है उससे थोड़ा सा संभलने की रिक्वायरमेंट आपको रहेगी। वहीं सिंह राशि, सर्वप्रथम यहां जो सोच में कई बार रुग्णता परेशान करने वाली होती है उससे बाहर निकलने की आवश्यकता है। जो संशय बारंबार जीवन के घेरों में आते हैं और कामकाज में अवरोध उत्पन्न करते हैं उससे बाउंस बैक करने का प्रयास कीजिएगा, ये एक निवेदन है। दूसरे आधार के ऊपर आपके लिए जो ऋण संबंधी स्थितियां लंबे समय से परेशान कर रही थी उसके भी सॉल्यूशन की ओर जाना। कई बार व्यक्ति ऐसी स्थितियों को टालता है, आज से कल, कल से परसों, इस गतिविधि से बचें। आज जो स्थिति है उसका सामना करना और समाधान की ओर जाना ये आवश्यक रहेगा। आंतरिक शत्रु हावी नहीं होने पाए, ये ध्यान रखिएगा। और वहीं पर जो आपको पोजीशंस कामकाज में, एजुकेशन में, पारिवारिक जीवन में डिस्ट्रैक्ट कर रही है उनको पहचानने की आवश्यकता है। फ्रस्ट्रेशन कई बार जीवन में चलती है किंतु कामकाज सारे ही चल रहे हैं, तो ये किस बात की झुंझलाहट है इसको समझने के लिए एकांत की आवश्यकता होती है। स्वयं के साथ में समय व्यतीत करने की आवश्यकता होती है। किसी यात्रा में है और आधे घंटे का गैप खुद को दिया कि मन के साथ में मंथन चलता रहेगा, तो वहीं से समाधान के केंद्र बिंदु आपके सामने आने लगते हैं। इस प्रक्रिया के साथ में चलने का प्रयास करें। तो वहीं IT industry के साथ में आपका जुड़ाव है और उसकी कोई अन्यत्र विधा के अंदर आप किसी कोर्स की ओर जाना चाहते हैं, स्वयं को पुनः एजुकेशन की ओर लेकर जाने का आधार मन में आप पूरे तरीके से स्थापित कर चुके हैं, तो यहां रुकने की आवश्यकता नहीं है। एक डिसीजन के साथ में बढ़ जाइए और आपके लिए पोजीशंस बेटरमेंट के साथ में चलने वाली रहेगी। ये भी एक प्रमुख तत्व आधार यहां पर सिंह राशि के जातकों के लिए है। तो वहीं जमीन संबंधी कामकाज के अंदर थोड़ा सा धैर्य अपनाकर आपको चलने का प्रयास करना आवश्यक रहेगा। वहीं कन्या राशि, कामकाजी जीवन के अंदर ये दिन उपलब्धियों का है, ये दिन अर्थतंत्र में वृद्धि का है। नौकरी पेशा जीवन में परिवर्तन के आधार पर चलते हुए आप कुछ भी नया अपनाना चाहते हैं उस ओर जाने का है। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज के अंदर निर्णय महत्वपूर्ण तौर पर लिए जा सकते हैं। भाग्य का जो सहयोग लंबे समय से उपलब्ध नहीं था वहां पर भी आपके लिए पॉजिटिव अप्रोच यहां बनी रहने वाली होगी। तो वहीं क्रिएटिव फील्ड के साथ में एक नई सोच अपनाकर आप चलते चले जाएंगे। यहाँ वाणी संबंधित कामकाज में सारगर्भित स्तर के ऊपर आप सकारात्मकता को आसानी के साथ में देख रहे हैं। तो वहीं मैं आपसे ये भी निवेदन करना चाहूंगा कि किसी भी व्यक्ति विशेष को जो कि पारिवारिक जन है, अपने कामकाज में आप जोड़ना चाहते हैं, उहापोह चल रही है, जोड़े या नहीं जोड़ें, तो वहां पर एक जो सेग्रीगेशन होता है कामकाज में जोड़ने का कि किस लेवल पर जोड़ेंगे, किस तरह से जोड़ेंगे, ये विशेषक आधार आपके सामने रह सकते हैं। मंडेन रूटीन से कुछ न कुछ स्थितियों को चेंज करने का प्रयास आप जरूर कीजिएगा। ये भी एक महत्वपूर्ण तथ्य सामने उपस्थित रहने वाला रहेगा। और इसी के साथ जो आप किसी भी सीजनल बिजनेस के साथ में जुड़ाव रखते हैं, जहां अभी तक सफलता के सिरे सामने नहीं आ पाए हैं, व्यवस्थित तौर पर यहां से भी आपके लिए पॉजिटिविटी रहेगी। कमीशनिंग संबंधी कामकाज में नएपन की ओर आप जा सकते हैं। जो अनुभव मिल रहे हैं उनको कामकाज में ढालने का प्रयास आप जरूर करने वाले रहें। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के साथ में या कॉमर्शियल व्हीकल संबंधी कामकाज के साथ में जुड़ाव है, यहाँ जो आपने लंबे समय से जद्दोजहद की है, पॉजिटिव अप्रोच निकल कर आ सकती है। उसके लिए भी आप प्रोएक्टिव रहकर प्रिपेयर जरूर करें खुद को। तो वही तुला राशि, यहां आजीविका के जो नए साधन आप विकसित करके चलना चाह रहे थे उसमें थोड़ा सा रुकने की आवश्यकताएं रहेंगी। प्रबंधन संबंधी कामकाज में स्वयं के ऊपर अति विश्वास स्थापित करके चलना घातक सिद्ध हो सकता है, उससे आप बचिएगा। तो वहीं पर जो ढैया का अंतराल आपको चल रहा है और यहां आप निरंतर हनुमंत उपासना की ओर जाते हैं तो कार्यों में एक निर्बाध गति आप लेकर आने वाले रहेंगे। यहाँ तुला राशि के जातकों से निवेदन है कि आप इस समय में चलते हुए खुद को जो भाग्य के सहयोग के साथ में नहीं देख रहे हैं, इसी वजह से कर्मशीलता के भाव को और ज्यादा जागृत करके चलने का प्रयास आपको यहाँ करना चाहिए। ये एक निवेदन करना चाहूंगा। तो वहीं इसी समय की गतिविधि के अंदर आपके लिए जो कामकाज अटके हुए थे और रुके हुए थे, जहां से कोई भी एक प्रोग्रेसिव अप्रोच सामने निकलकर नहीं आ पा रही थी, वहां पर भी खुद को बहुत अच्छे से आप जोड़ने का प्रयास आज कीजिएगा। तो वहीं हृदय जनित रोगों से पहले से आप परेशान रहे हैं तो वहां पर भी अपने खान पान में थोड़े से बदलाव करने, अनुशासन के साथ में रूटीन को लेकर चलना आवश्यक रहेगा। इस मूल मंत्र को भी अपने साथ में समाहित करके आप रखने वाले रहें। तो वहीं वृश्चिक राशि, यहां किसी इंटरव्यू कॉल का आपको लंबे समय से इंतजार था तो पॉजिटिविटी सामने आ सकती है। भाग्य का सहयोग प्रत्येक कार्यक्षेत्र के अंदर एक नवीन स्पंदन को देने वाला होगा। तो वहीं यात्राएं बढ़ाना आपके लिए यहां पर हितगामी रहने वाला होगा। इसी के साथ में शारीरिक स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से आप कोई भी रूटीन में चेंजेस करना चाहते हैं, उस स्थिति को अपनाकर चलना भी आपके लिए बहुत आवश्यक है। पॉजिटिव अप्रोच वहां बनी रहने वाली होगी। तो वहीं वृश्चिक राशि के जातकों को चाहिए कि जो भाइयों के साथ में और मित्रों के साथ में आपने संबंधों को बहुत अच्छे से जोड़ा है, संजोया है, वहां से भी प्रवृत्तियां आपको स्पष्ट तौर पर एक नया स्तर देने वाली होंगी ही होंगी। ये भी एक स्पष्ट स्थिति नजर आती है।
इसी के साथ में जो अटके हुए कामकाज थे वहां पुनः आप एक फ्लो को एस्टेब्लिश करने वाले होंगे। आईटी फील्ड के साथ में या अनुशासन संबंधी क्षेत्र विशेष के साथ में आपकी नौकरी चल रही है तो वहां से भी आप खुद को एक तरह से स्थिरता यानी जो स्टेबिलिटी की अप्रोच होती है वहां पर लेकर जाने वाले होंगे। ये भी एक सम्यक आधार यहां आपको संतुष्टि देता हुआ नजर आ रहा है। साथ में ही यदि मैं धनु राशि की चर्चा करूं तो आप देखिएगा कि धनागमन बढ़ रहा है, व्यापारिक जीवन में स्थिरता रहेगी। छोटे मोटे जो अवरोध आ रहे हैं उनसे स्वयं को दूर करने का प्रयास आप जरूर करें। जो चिंताएं बारंबार एक स्वरूप के रूप में परेशान कर रही थी और कामकाज जो अभी हाल ही में चल रहा है उससे एक डिस्ट्रैक्शन आ रहा था, उससे भी दूर रहने का प्रयास करना आपके लिए अतीव आवश्यक रहेगा। बृहस्पति प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप खुद को किसी न किसी मुश्किल टास्क के साथ में लेकर चलने का जरूर प्रयास करें जो लंबे समय से अटकी हुई थी, मन के भीतर वहां से एक ब्लॉकेज बना हुआ है। रिश्तों को संभालने की भी आवश्यकताएं यहां पूरे तरीके से है। तो वहीं आपसे मैं निवेदन करना चाहूंगा कि यात्रा संबंधी कामकाज को आगे बढ़ाना और वहीं पर किसी भी तरीके के कॉम्प्रोमाइज की ओर नहीं जाना, ये भी आवश्यक रहेगा। फूड प्रोसेसिंग संबंधी कामकाज के साथ में है या फिर कोई भी मैकेनिकल वर्क के साथ में आपका जुड़ाव रहा है, यहाँ पर कोई भी ऐसा निर्णय लेना हो जहां थोड़ा सा जोखिम शुमार हो, वहां बढ़ने से हिचकिचाइए नहीं। और वहीं पर मार्केटिंग संबंधी कामकाज में ये समय आपको एक बेहतर फ्लो देने वाला रहेगा, जहां से अप्रोच के अंदर आप और ज्यादा एक नई स्थिति देखने वाले होंगे ही होंगे। इस बात को भी अपनाकर चलने का प्रयास आप जरूर करने वाले रहें। तो वहीं यदि मैं मकर राशि की चर्चा करूं तो यहां आत्मविश्वास में वृद्धि रहेगी, ये एक बात है। इसी के साथ में जो कामकाजी जीवन के अंदर आपको अभी तक एक रुचि महसूस नहीं हो रही थी, वहां से भी एक पॉजिटिव फ्रेम अब सामने निकल कर आ सकता है। मकर राशि के जातकों को चाहिए कि आप कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज के साथ में या कोई भी ऐसा कार्य क्षेत्र जहां पर आप एक नया डेवलपमेंट चाह रहे थे वहां बढ़ने का प्रयास जरूर करने वाले रहें। ये एक गतिविधि। तो वहीं पर आपको यहाँ हनुमंत उपासना के साथ में दिवस की शुरुआत करनी चाहिए। दशरथ कृत शनि स्तोत्रम का यदि आप पठन करते हैं तब भी मन के भीतर एक उजास स्थापित रहने वाली होगी। माता के स्वास्थ्य को लेकर आप थोड़ा सा ज्यादा यहाँ सजग रहें। तो वहीं कामकाजी जीवन के अंदर अनुशासन की आवश्यकता है। ये याद रखा जाए कि यहाँ अपने रूटीन के अंदर कुछ चेंजेस करना और जो समय आपके लिए सकारात्मक है उसका पूरे तरीके से फायदा उठाकर चलना भी आवश्यक रहेगा। इस मूल मंत्र को आप याद रखें। गृहस्थ जीवन के साथ संबंधों में सुधार की पूरी ही आशाएं और अपेक्षाएं बनी हुई है।
वहीं कुंभ राशि, यहाँ खर्चे अनियंत्रित तौर के ऊपर आपको परेशान कर सकते हैं, उससे सावधान रहने की आवश्यकता, ये एक बात है। तो वहीं पर जो मानसिक स्तर पर चिंताएं कामकाज को लेकर बनी हुई थी वो धीरे-धीरे कम होती चली जाएंगी। स्वास्थ्य में आज जो मौसम के परिवर्तित होने के साथ में स्थितियां सताती है या फिर नेत्र संबंधी विकार कई बार आकस्मिक तौर पर सताने वाले होते हैं, उससे भी सावधान रहें आप। विदेश संबंधी जो स्थितियों में अस्थिरता बनी हुई थी वहां पुनः आपके लिए एक पॉजिटिव अप्रोच निकलकर आने वाली रह सकती है। ये भी एक प्रमुख प्रकार आपके सम्मुख रहेगा। और इसी के साथ में कुंभ राशि के जातकों के लिए कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज या कोई भी ऐसा कार्यक्षेत्र जहां पर लंबे समय की नींव लगती है, ऐसे सारे ही कामकाज बेहतर रहने वाले होंगे। वहीं मीन राशि, यहाँ शेयर मार्केट संबंधी कार्य क्षेत्र के अंदर लाभ की उम्मीद की जा सकती है। अटके हुए और रुके हुए कामकाज में पुनः आप एक रफ्तार को प्राप्त करने वाले होंगे। और इसी के साथ में मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा कि आपके लिए इस समय में संतान पक्ष की ओर से जुड़ना, उनको समझाने के तरीकों को बदलना भी आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के साथ ही साथ में वाहन चलाते समय बहुत ज़्यादा ख्याल आप रखने वाले हों, अपनी स्पीड के ऊपर कंट्रोल करना और वहीं रूटीन को जल्दी शुरू करना, जिससे कि जल्दबाजी कहीं सामने आने वाली ही नहीं हो, ये भी बात याद रखा जाना आवश्यक है आपके लिए। जो भी आप प्लानिंग कर रहे हैं वो मन मस्तिष्क में है, किंतु आप कागज़ के ऊपर उकेर कर भी उसको ज़रूर रखिए, जिससे कि हम एक तरह से जो अपनी नोटिसेबल अप्रोच है उसको क्लियर करते चले जाएं। ये कार्य हो चुका है और ये कार्य बाकी है। कई बार कागज पर आई ऐसी स्थितियां व्यक्ति को और ज्यादा जवाबदेह बनाने का कार्य करती चली जाती है। द्विस्वभावी राशि के जातकों को चाहिए कि आप छोटी-छोटी बातों के साथ में जो मन को विचलित कर रहे थे उससे भी दूर रहने का प्रयास जरूर करने वाले रहें। तो ये था 6 अप्रैल 2021 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।